नमस्कार फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे SHAHI PHODNI किचन में। आप सबको हैप्पी विंटर। आज हम बनाते हैं तिल का गजक या तिल की पपड़ी।
इसके लिए हमें चाहिए एक कटोरी तिल, एक कटोरी गुड़ और थोड़ा सा घी। जितना तिल है उतना ही गुड़ हमें लेना है। एक पैन में तिल डाल दीजिए। धीमी आंच में इसको भूनना है हमें आठ से दस मिनट। अब पूरा कलर चेंज होने तक नहीं करना है, क्योंकि कलर चेंज हो गया और ज़्यादा भून दिया तो ये कड़वा हो जाता है तिल। गैस ऑफ कर दीजिए। थोड़ा ठंडा होने के बाद इसमें से आधा तिल लेके दरदरा पीस लीजिए। एकदम बारीक नहीं करना है, दरदरा पीसना है ऐसे। अब एक पैन में गुड़ डाल दीजिए। मीडियम लो फ्लेम में हमें इसकी चाशनी बनाना है। गुड़ जल्दी फोड़ने के लिए या कट करने के लिए आप इसे गुड़ को ओवन में पंद्रह से तीस सेकंड के लिए रख दीजिए। आसानी से कट हो जाता है गुड़। इसमें डालिए डेढ़ चम्मच घी। अगर आपके पास ओवन नहीं है तो एक छोटे बर्तन में गुड़ रख के कुकर में रख दीजिए तीन से चार मिनट के लिए। निकाल कर इसके कट कर दीजिए तो आसानी से कट हो जाएगा गुड़। मीडियम आंच में हमें चाशनी बनानी है, इसमें पानी नहीं डालना है बिल्कुल। जब तक चाशनी बन रही है तब तक हम जिस बर्तन में या जिसमें भी हम ये तिल का गजक बना रहे हैं उसे क्लीन करके उस पर घी या तेल लगाकर रेडी करके रखेंगे। अगर थाली में बना रहे तो थाली में घी लगाइए, या तो प्लेटफॉर्म में अगर आप बना रहे हो तो प्लेटफॉर्म क्लीन करके उसमें घी या तेल लगा दीजिए। चाशनी रेडी है क्या देखने के लिए एक कटोरी में पानी लेके उसमें हम डालकर चेक करेंगे। एक दो बूंद डालना है। अभी रेडी नहीं हुआ, अभी थोड़ा सा पकाना पड़ेगा इसे, हमें अच्छी तरह से मिलाते रहना है। देखते हैं और एक बार तैयार है क्या चाशनी।
अब चाशनी रेडी है। चाशनी पानी में डालने के बाद वो जो गोली बन जाती है, वो गोली हाथ से टूटनी चाहिए जल्दी से, तब समझ लेना कि चाशनी रेडी है। अब गैस बंद करके इसमें डालिए तिल। थोड़ा सा जल्दी जल्दी आपको करना पड़ेगा ये, क्योंकि एक बार वो चाशनी टाइट हो जाती है तो फिर मुश्किल हो जाता है गजक डालने के लिए। गैस को बंद कर देना है हमें चाशनी रेडी होते ही। अब डालिए बटर पेपर पर। हाथ से थोड़ा ठीक कर दीजिए। इसको बेलना है हमें और जिस बेलन से हम बेल रहे हैं उसे भी हम लोग घी लगाकर बेल देते हैं। इसके किनारे किनारे ठीक करते हैं, फिर बेल लेते हैं। थोड़ा सा जल्दी करना पड़ेगा आपको क्योंकि ये जम जाती है गजक। तो जितना आपको पतला या जाड़ा लगना, रखना है उतना आप कर दीजिए जल्दी जल्दी। और स्क्वायर में पहले ही इसे थोड़ा कट करके रख दीजिए। जब गर्म होता है तब आसानी से ये हम इसको कट कर सकते हैं। एक चार पाँच मिनट के लिए रखना है हमें, फिर बाद में हमें इसे जिस भी थाली में या डब्बे में निकालना है उसमें निकाल के रख सकते हैं। ये आराम से पंद्रह बीस दिन चलती है, कुछ ख़राब नहीं होती। देखिए, बटर पेपर में डालेंगे तो थोड़ा सा जल्दी निकलता है, कोई निकालने में ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती है इस तरह से। ठंडी में तिल खाना बहुत अच्छा होता है और तिल में बहुत प्रोटीन और कैल्शियम होता है। आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर, कमेंट्स और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना।